आज का पहला क्वेश्चन मैं जूम कर दे रहा हूं, आप लोग इसे अच्छे से पढ़ो और इसका आंसर बताओ कमेंट में, फिर मैं बताता हूं। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, जी एच के उत्तर में कितना है, तेरह मीटर है। उसके बाद से बोल रहा है कि जो आई के पश्चिम में सात मीटर की दूरी पर है। उसके बाद क्या बोला, इसको तोड़ तोड़ के पढ़ो, तोड़ तोड़ के करोगे तभी जाके क्वेश्चन हो जाएगा। जिसका आ जाए आंसर तुरंत कमेंट करो। एम जी के पश्चिम में आठ मीटर है। अब एम आई के संदर्भ में किस दिशा में आपको बताना है। इसमें क्या है, कौन सा टाइप है, मैंने आपको जो टाइप थ्री बताया था कि किसी भी ऑब्जेक्ट से रिलेटेड आपको बताना है कि उसका DIRECTION किस दिशा में है। ठीक, तो आप इस क्वेश्चन को डायग्राम, बिना डायग्राम के तो होगा नहीं, क्योंकि इसमें मैं बताया था सिर्फ एक ही ऐसा टाइप होता है, टाइप वन और टाइप टू, जिसमें आप डायग्राम नहीं बना सकते। बाकी जितने आपके क्वेश्चन मिलेंगे सबको डायग्राम बनाना है, और आपके एग्जाम में जो क्वेश्चन आएगा उसमें भी मैक्सिमम चांस होते हैं कि आपको डायग्राम बना के ही करना होता है। तो चलिए हम कैसे बनाएंगे इसे देख लेते हैं। जिसका आंसर आ गया बहुत बढ़िया। देखते हैं, इसमें पहले बोला है जी एच के उत्तर में तेरह मीटर है। तो एक तो ये मत भूलना कभी भी, DIRECTION DIRECTION में अपना DIRECTION प्लॉट कर लो, नॉर्थ साउथ, ये ईस्ट हो गया, ये वेस्ट हो गया। अब कहां बोल रहा है कि जी एच के उत्तर में है, चलो जी तो है एच के उत्तर में है, मैंने बना लिया। कितना है, तेरह मीटर है। तो DIRECTION लिखने की जरूरत नहीं, क्योंकि DIRECTION का कहीं आपसे पूछा नहीं है, सिंपल ऐसे बनाते चले जाओ। जो आई के पश्चिम में सात मीटर है, कौन, एच, क्योंकि जो लगा ना, तो जो ये किसके लिए है, जो एच के लिए आया है कि जो एच है वो आई के पश्चिम में कितना है, सात मीटर है, तो यहां हो जाएगा आई। उसके बाद से दूसरा क्या बोला है, एम जी के पश्चिम में आठ मीटर है, तो एम जी के पश्चिम में है तो जी यहां है, तो इसका पश्चिम क्या होगा भाई, जब यहां ड्रॉ करोगे DIRECTION तो ये होगा इसका पश्चिम, तो यहां क्या हो जाएगा, एम हो जाएगा। कितने मीटर की दूरी पर है ये, आठ मीटर की दूरी पर है। बस यही डायग्राम बन गया। जैसे डायग्राम बन गया अब आंसर निकाल लो। किससे पूछा है, अब एम आई के संदर्भ में, किससे पूछा है, आई से। ठीक है, आई के संदर्भ में पूछ रहा है एम की DIRECTION क्या है, तो जिससे पूछे वहां पे क्या कर लो, DIRECTION बना लो। ये देखो, ये नॉर्थ हो गया, ये साउथ हो गया, और ये आपका ईस्ट हो गया, और ये वेस्ट हो गया। एम का पूछा है किस DIRECTION में, तो देखो एम किस DIRECTION में है, आई से। ये नॉर्थ और वेस्ट के बीच का DIRECTION है, तो इसे क्या कहेंगे, नॉर्थ वेस्ट कहेंगे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, उत्तर पश्चिम, ऑप्शन सी। तो जिसका जिसका सी आया है सही है उसका। चलो अगला क्वेश्चन जूम कर दे रहा हूं, जिसका आ जाए आंसर कमेंट कर देना भाई जल्दी से, क्योंकि ये प्रैक्टिस सेशन चल रहा है, देखें कितने लोग कॉन्सेप्ट वाले सही से पढ़े हैं। चलिए बोल क्या रहा है क्वेश्चन में, जूलिया अपने घर से उत्तर की ओर चली, कुछ समय बाद वह बाईं ओर मुड़ी तथा फिर दाईं ओर मुड़ी तथा फिर दाईं ओर मुड़ी। अब उसका मुख किस दिशा की ओर है? किस टाइप का क्वेश्चन है ये? पहला जो मैंने लेक्चर लिया था आपका उसी में टाइप वन है ये, ठीक है। तो आंसर आ जाना चाहिए क्योंकि इसमें तो आपको कुछ करना नहीं है, सिर्फ ऐसे ही देख के अगर चाहोगे तो आंसर आ जाएगा। चलो देखते हैं कैसे इसको, कुछ मैं नहीं लिखूंगा, सिर्फ क्वेश्चन पढ़ूंगा, उसी से आंसर निकालूंगा। जूलिया अपने घर से उत्तर दिशा में है, पहले DIRECTION दिया हुआ है, स्टार्टिंग DIRECTION दिया है, हमें लास्ट की DIRECTION पता करना है। कुछ समय बाद वो बाईं मुड़ी, देखो एक बार लेफ्ट टर्न हुआ है, फिर दाएं मुड़ी, एक बार राइट टर्न हुआ है, ये लेफ्ट हुआ, ये राइट टर्न हुआ, मुड़ी तथा फिर दाईं ओर मुड़ी। तो दाएं कितनी बार आया? दो बार आया, दो बार राइट टर्न है, एक बार लेफ्ट टर्न है, तो ये राइट और लेफ्ट तो कैंसिल हो जाएगा, एक राइट बचेगा आपका, एक राइट बचेगा और किस दिशा में? उत्तर की तरफ है, तो एक राइट टर्न लेगा तो किधर आ जाएगा? ये टर्न क्लॉकवाइज टर्न होगा, तो मतलब किधर आ जाएगा? ये ईस्ट DIRECTION में आ जाएगा, ठीक है, पूरब दिशा में। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी। देखिए तुरंत आ गया आंसर, बिना कुछ किए, सिर्फ क्वेश्चन पे ही मैंने देख लिया कि यहाँ एक लेफ्ट है, यहाँ राइट है, यहाँ राइट है, लेफ्ट राइट कैंसिल हो गया, एक राइट बचा, स्टार्टिंग DIRECTION उत्तर थी तो वहां से एक राइट टर्न लेगा तो राइट टर्न में क्या पड़ता है? ईस्ट पड़ता है, आंसर तुरंत। ठीक, चलो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आंसर जल्दी जल्दी कमेंट करते जाना, क्वेश्चन बहुत आसान आसान है। क्या बोल रहा है भाई? क्वेश्चन बोल रहा है अपने घर से निकलकर समीर कुछ मीटर तक पूरब दिशा की ओर चली, समीरा है, समीरा कुछ मीटर तक पूरब दिशा की ओर चली, वहां से वो दाईं ओर मुड़ी और सौ मीटर चली, फिर वो बाईं ओर मुड़ी और तीस मीटर चली, अंत में एक बार फिर वो बाईं ओर मुड़ी और बाजार पहुंचने के लिए चालीस मीटर चली। यदि उसके घर और बाजार के बीच हवाई दूरी मतलब शॉर्टेस्ट डिस्टेंस बोल रहा है सौ मीटर है, तो समीरा अपने घर से प्रारंभ में कितनी दूर पूरब की ओर चली थी? यहां कुछ अलग है। अलग क्या है? देखो शुरू में बोल दिया है कि अपने घर से निकलकर समीरा कुछ मीटर तक पूरब में चली। कुछ मीटर मतलब वो दिया नहीं है आपको, वही डिस्टेंस आपसे यहां लास्ट में क्या है पूछ रहा है कि जब वो अपने घर से निकली तो वो कितना डिस्टेंस पूरब की तरफ गई थी। तो जिसका आंसर आ जाए कमेंट कर दो, बाकी तो मैं बता ही रहा हूं। चलो देख लेते हैं इसका आंसर क्या होगा। तो DIRECTION पता है, नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट, ये बना दिए। अब उसमें हम देखते हैं, प्लॉट करते हैं भाई कि अपने घर से पूरब की तरफ जा रही है। चलो पूरब की तरफ मैंने बना दिया, ये ईस्ट की तरफ है। समीरा अपने घर से निकली, यहां उसका घर है, एच लिख लो होम, वो पूरब की तरफ जा रही है। वहां से दाईं ओर मुड़ी, दाईं मतलब मुड़ना क्लॉकवाइज DIRECTION में, राइट हैंड आपका यहां होगा, दाएं तरफ मुड़ी, सौ मीटर चली, ये हंड्रेड लिख लो, और शुरू में पता नहीं है तो हम इसे क्या लिख लेते हैं, एक्स लिख लेते हैं, ठीक है। ये हंड्रेड मीटर हो गया। उसके बाद से फिर बाईं ओर मुड़ी और तीस मीटर चली, तो बाईं ओर मुड़ी मतलब लेफ्ट हैंड मुड़ेगी तो यहां चला आएगा, ये क्या हो जाएगा आपका तीस मीटर हो जाएगा, ठीक। उसके बाद से अंत अंत में एक बार फिर बाईं ओर मुड़ी और बाजार पहुंचने के लिए चालीस मीटर चली, ठीक। यहां से बाईं ओर मुड़ी गई तो बाजार पहुंचने के लिए चालीस मीटर चलेगी, तो ये पूरा सौ है तो इससे कम ही होगा, ये चालीस आपका, ठीक, ये चालीस मीटर हो गया। अब आपसे पूछा क्या है कि ये DIRECTION पूछा, ये x कितना था, ठीक। बीच में हवाई दूरी दिया कितना, सौ मीटर, कहां से कहां तक का, बाजार से और उसके घर से, तो ये तो बाजार हो गया, ये मार्केट हो गया आपका, ये मार्केट हो गया, हम यहां पे नोट कर दे रहे हैं, यहां से और इसकी ये जो दूरी है ये कितनी है, हंड्रेड मीटर है। और आपसे ये पूछ रहा है x, तो क्या करेंगे, इसे इसे कंबाइन कर देंगे पहले हम, ठीक। इसे जब हम कंबाइन कर देंगे तो ये DIRECTION तीस है तो ये भी क्या हो जाएगी तीस। उसके बाद आपका ये DIRECTION कितना हो जाएगा, ये पूरा का पूरा सौ है, यहां से यहां तक कितना है सौ है, सौ में ये चालीस यहां बाईं तरफ मुड़ा था तो ये बचा कितना साठ, ये साठ बचा और ये चालीस। अब हमें क्या चाहिए, ये चाहिए पूरा, तो हम इसमें पाइथागोरस लगा देंगे क्योंकि यहां पे ये नब्बे डिग्री होगा, ये नब्बे डिग्री होगा, ये साठ हो गया, इसका क्या हाइट, इसका बेस कितना हो गया थर्टी प्लस एक्स, और इसका हाइपोटेन्यूज कितना दिया है सौ, तो लगा देते हैं भाई इसका हंड्रेड का स्क्वायर इक्वल टू कर्ण का स्क्वायर इक्वल टू क्या होता है, लंब बट लंब का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर, तो क्या होगा ये साठ का स्क्वायर प्लस तीस प्लस एक्स का होल स्क्वायर, ये हो जाएगा। अब इसे जब सॉल्व करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, इसे देखो कैसे सॉल्व करना है, ये हंड्रेड है ये साठ है, तो हंड्रेड स्क्वायर माइनस साठ का स्क्वायर इधर कर लिए, और इधर क्या बचा आपका थर्टी प्लस एक्स का होल स्क्वायर बचा है। ये इसको कैसे करेंगे, सौ माइनस साठ लिख सकते हैं और सौ प्लस साठ लिख सकते हैं इसको, और ये थर्टी प्लस एक्स का होल स्क्वायर हो जाएगा। तो यहां से क्या आएगा, ये चालीस आएगा, क्यों यहां से आपका आएगा चालीस और ये क्या आएगा एक सौ साठ।
ठीक, एक सौ साठ आएगा। अब यहां से मल्टीप्लाई करोगे एक सौ साठ इंटू चालीस तो कितना हो जाएगा, ये ऊपर कर दे रहे हैं इसको, सोलह चौके चौसठ सौ हो जाएगा, इक्वल टू यहां थर्टी प्लस एक्स का होल स्क्वायर। ठीक, तो आप यहां से स्क्वायर जब हटाओगे तो क्या हो जाएगा, thirty plus x equal to, ये किसका होता है भाई, अंडर रूट में इसे कर दोगे तो भाई ये आठ का होता है, ये सौ है, तो क्या हो जाएगा अस्सी। तो thirty plus x equal to अस्सी, तो अब x की वैल्यू क्या हो जाएगी, x equal to अस्सी माइनस तीस, तो यहां कितना हो जाएगा ये पचास। ठीक, तो आंसर क्या आएगा, पचास आएगा। कहां है भाई पचास मीटर, देखो ऑप्शन डी है, ये सही होगा। कुछ नहीं करना है इसमें, आपको डायग्राम बनाना है। डायग्राम जैसे जैसे बोला वैसे वैसे बना लो। जो आपका डिस्टेंस यहाँ बच रहा है, देखो ये हवाई दूरी दी हुई थी मार्केट से और उसके घर की, और यहाँ पे हमारा बचा कितना, ये पूरा हंड्रेड था तो ये साठ बचा है क्योंकि ये चालीस पहले था। और यहाँ पर मैंने बेस कितना ले लिया, x plus thirty ले लिया, परपेंडिकुलर साठ हो गया, हाइपोटेन्यूज हमें पता है सौ है, तो अब लगा देंगे पाइथागोरस थ्योरम और यहां से मेरा निकल आएगा आंसर। ठीक, चलो अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, जिसका आंसर आ गया पचास मीटर, भाई सही है, अच्छा है, बहुत बढ़िया। अब चलो क्वेश्चन नंबर चार क्या बोल रहा है भाई, घर से शुरुआत करने के बाद नरेन पूरब की ओर कुछ मीटर दूरी पर चला। ये भी सेम टाइप का क्वेश्चन है, इसलिए मैंने दो क्वेश्चन रख दिया कि आपको इस पे प्रैक्टिस हो जाए। कुछ मीटर की दूरी पर चला, वहां से दाईं तरफ मुड़ा, फिर अस्सी मीटर पैदल चला, फिर बाएं ओर मुड़कर बीस मीटर चला, अंत में फिर दाईं तरफ मुड़ा और अस्पताल तक पहुंचने के लिए चालीस मीटर तक चला। अगर उसके घर और अस्पताल के बीच की हवाई दूरी मतलब शॉर्टेस्ट डिस्टेंस एक सौ तीस मीटर है, तो शुरू में नरेन पूरब की ओर कितनी दूर चला था? सेम चीज पूछ रहा है कि अगर शुरू में अपने घर से जब वो निकला पूरब की तरफ तो कितना डिस्टेंस चला था। ठीक, तो इसे कर लो, जिसका आंसर आ जाए कमेंट कर लो, उसके बाद मैं बताता हूं कैसे इसे सॉल्व करना है भाई। चलो इसे मैं और छोटा कर दूं ताकि आपको क्वेश्चन आप लोग लिख लेना। अब इसे करते हैं। बोल रहा है कहां से, घर से शुरुआत करने के बाद नरेन पूरब की ओर कुछ मीटर चला। चलो पूरब की ओर ये चला, पूरब ये है आपका, नॉर्थ हो गया, साउथ हो गया, ये ईस्ट हो गया, ये वेस्ट हो गया। पूरब की तरफ कुछ गया मतलब एक्स हम मान ले नरेन। उसके बाद से वहां से दाईं तरफ मुड़ा, दाईं तरफ मतलब नीचे आएगा दक्षिण की तरफ, दायां हाथ आपका साउथ की तरफ रहेगा जब ईस्ट की तरफ जाओगे तो, तो ये आपका क्लॉकवाइज टर्न हुआ, कितना हुआ अस्सी मीटर हुआ। उसके बाद से बाएं मुड़ा बीस मीटर चला। अब यहां से बाएं मुड़ना है तो बाएं एंटी क्लॉकवाइज होगा तो इधर जाएगा, कितना चलेगा बीस मीटर चलेगा। अंत में फिर दाएं मुड़ा और अस्पताल तक पहुंचने के लिए चालीस मीटर तक चला। अंत में किधर मुड़ा है देख लेना, फिर वो दाईं तरफ मुड़ा और अस्पताल तक पहुंचने, यहां से दाईं तरफ मुड़ेगा तो फिर से किधर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ऐसे नीचे की तरफ आएगा, कितना चलेगा, चालीस मीटर चलेगा। ये डायग्राम बन गया। और देखो डिस्टेंस कहां पहुंच गया, वो हॉस्पिटल पहुंच गया है। ये आपका क्या है, हॉस्पिटल है, और ये इसका क्या है, मान लो घर था, यहां पे इसका एच हाउस था। तो यहां से यहां तक की जो डिस्टेंस है वो दी हुई है, कितना है वो वो है एक सौ तीस मीटर। ये हवाई दूरी आपका दिया हुआ है और आपसे ये x पता करना है। तो इससे पहले क्या बना लो, राइट एंगल ट्रायंगल बना लो। तो वो कैसे बनेगा, इसे थोड़ा सा बढ़ा लें और यहां तक ले जाएं और इससे मिला लें ऐसे, ठीक। तो x ये हो जाएगा और ये बीच की दूरी कितनी, बीस, तो ये बीस हो जाएगा। भाई ये बीच वाला क्या बनेगा, ये पूरा जैसे ऊपर नीचे वाला बीस है उतना ये भी होगा, ये जितना है वैसे ही होगा, पूरा एक रेक्टेंगल बनेगा, ठीक। दोनों साइड इसके क्या होंगे, एक ये साइड ये साइड इक्वल होगा और ये और ये इक्वल होगा। तो यहाँ बीस हो गया, बीस हो गया, और ये क्या हो जाएगा भाई, ये अस्सी हो जाएगा, चालीस हो जाएगा। तो अस्सी प्लस चालीस कितना हो जाएगा, एक सौ बीस। हाइट कितनी हो जाएगी पूरी, क्योंकि हम ये नब्बे डिग्री राइट एंगल ट्रायंगल बन गया आपका, अस्सी प्लस चालीस एक सौ बीस इसकी हाइट हो जाएगी। आपका हाइपोटेनियस कितना दिया, एक सौ तीस दिया हुआ है, और बेस कितना है, x plus twenty हो जाएगा, ठीक। x plus twenty, x इतना और ट्वेंटी ये बस लगा देते हैं हम लोग। लगाना क्या है, हमें x plus twenty का का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर कितना है, एक सौ बीस का स्क्वायर इक्वल टू किसके बराबर होगा, एक सौ तीस हाइपोटेनस के स्क्वायर के बराबर होगा, ठीक। अब इसे सॉल्व करते हैं, क्या करेंगे, x plus twenty का होल स्क्वायर ये यहां रहेगा और एक सौ तीस में से एक सौ one thirty square minus one twenty square, इसे कैसे लिख सकते हैं, ये a square minus b square है, इसे तोड़ लो ऐसे, एक सौ तीस माइनस एक सौ बीस और एक सौ तीस प्लस एक सौ बीस, सिंपल सा। सब उसे अब ये ना एक सौ तीस का स्क्वायर निकालने लगना, एक सौ बीस का स्क्वायर निकालने लगा, यहां से आसान हो जाएगा ना। देखो एक सौ तीस माइनस एक सौ बीस कितना आ जाएगा भाई, यहां दस हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा, पांच पच्चीस ढाई सौ हो जाएगा। अब ये मल्टीप्लीकेशन में है तो ये टू फाइव जीरो जीरो हो जाएगा। अब जैसे यहां आ गया तुरंत पकड़ लोगे भाई ये क्या है, x plus twenty का होल स्क्वायर के बराबर है। अब इस पे जब स्क्वायर हटाना है आपको तो क्या करोगे, x plus twenty under root में पच्चीस सौ लोगे। अब ये पच्चीस सौ, अब यहां से पता चल जाएगा ये पांच का स्क्वायर है और ये जीरो दो है तो मतलब दस, तो यहां से पांच आ जाएगा और यहां से आपका दस आ जाएगा, मतलब जीरो हो जाएगा। तो x plus twenty equal to पचास, तो x बराबर कितना हो जाएगा, पचास माइनस बीस इक्वल टू तीस, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा भाई, x का थर्टी आ जाएगा आंसर, इसका वैल्यू कितना आ जाएगा, तीस आ जाएगा। तो तीस कहाँ है, ऑप्शन डी में। तो जिसका जिसका ऑप्शन डी से आया है करेक्ट हो। चलो और जिसका नहीं आया वो देख लेना कि कैसे इसे लगाया गया है, आसान सा सवाल है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, जूम कर दे रहे हैं, सभी लोग पढ़ लो और इसका आंसर आ जाए कमेंट कर दो। एक व्यक्ति बीस मीटर उत्तर दिशा में जाता है, फिर दाएं मुड़कर तीन मीटर चलता है और फिर बाएं तरफ चार मीटर चलता है, वहां से फिर चार मीटर पूरब की तरफ चलता है। वह अपने प्रारंभिक स्थान से कितनी दूर और किस दिशा में है? ये मैंने लास्ट टाइम जो बताया था आपको उसी में कहा है, जिसमें आपको DIRECTION और DIRECTION दोनों पूछा है क्वेश्चन में, ठीक है। ऐसे मैं आपको कई प्रैक्टिस सेशन कराऊंगा, इसमें आज है कई मिक्सअप है, इसी तरह कल मैं आपको जो अगला ले, आपका लेक्चर होगा उसमें भी पूरा का पूरा प्रैक्टिस सेशन ही और भी रहेगा DIRECTION DIRECTION का। चलिए जिसका आंसर आ जाए कमेंट कर दो। चलो देख लेते हैं अब हम लोग आंसर इसका कि क्या होगा। एक व्यक्ति बीस मीटर उत्तर दिशा की तरफ जाता है, बना लो भैया, ये नॉर्थ है, कितना चला है, बीस मीटर चला है। DIRECTION तो ये बना ही रखो, ये नॉर्थ होता है, ये साउथ होता है, ये ईस्ट होता है और ये वेस्ट होता है। तो ऊपर की तरफ नॉर्थ है तो मैंने वो नॉर्थ की तरफ बीस मीटर इसे चला दिया। फिर बोला वो दाएं ओर मुड़कर तीन मीटर चलता है, दाएं तरफ मुड़ेगा, इस साइड से जा रहा है तो दाएं इसका क्लॉकवाइज टर्न यही होगा, क्लॉकवाइज टर्न इधर होगा तो कितना चलेगा, तीन मीटर चलेगा, ठीक है। उसके बाद वो फिर बाएं तरफ चार मीटर चलता है, बाएं तरफ चार मीटर चलता है तो लो भाई चार मीटर इसे चला दें बाएं तरफ, सॉरी बाएं तरफ आपका होगा ये ये ऊपर की तरफ जाएगा, बायां मतलब आपका एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा और दायां बढ़े तो क्लॉकवाइज घूमेगा, तो ये कितना चलेगा, चार मीटर चलेगा आपका। उसके बाद फिर से चार मीटर पूरब की ओर चलता है। अब यहां बायां दायां हटा के क्या बोल दिया कि चार किलोमीटर किधर चलता है, चार मीटर पूरब की तरफ चलता है। तो पूरब हमारा इधर इस साइड में है, देखो इस, इस DIRECTION में है, तो ये दो मैंने बना दिया इसे, कितना है भाई ये चार मीटर ये भी है। अब बोल रहा है वो अपने प्रारंभिक स्थान से कितनी दूर और किस दिशा में है, तो पहले तो हम दिशा निकाल लेते हैं, ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएगा उससे। तो प्रारंभिक स्थान से पूछा है, स्टार्टिंग पॉइंट से पूछा है आपसे, तो देख लेते हैं स्टार्टिंग पॉइंट हमारा कौन सा, ये स्टार्टिंग पॉइंट है। यहां से आपको DIRECTION पूछा तो यहां हम DIRECTION बना लेते हैं, ये नॉर्थ होगा, ये साउथ होगा, ये ईस्ट होगा और ये वेस्ट होगा। इसकी DIRECTION पूछा है, यहाँ पे जो पॉइंट है, ठीक, तो यहां से ये कौन सी DIRECTION में है, ये देखो ये क्या होता है, नॉर्थ और ईस्ट के बीच में है, इसका मतलब उत्तर पूर्व होगा। तो उत्तर पूर्व वाला कौन कौन सा ऑप्शन है भाई, देखो इसमें तो उत्तर पश्चिम है, ये तो होगा नहीं भाई साहब, ये सिर्फ उत्तर है, ये भी नहीं होगा, ये सब है, ये भी नहीं होगा। उत्तर पूर्व का सिर्फ एक ऑप्शन दिख रहा है, ऑप्शन बी।
तो यहीं से हमारा हमें DISTANCE निकालने की जरूरत ही नहीं पड़ी, सीधे हमें DIRECTION से ही आंसर पता चल गया, क्योंकि ऑप्शन ऐसा सेट था। अब हम DISTANCE भी निकाल लेते हैं, बाकी तो आंसर तो वही होगा ऑप्शन बी ही। चलो देख ले कैसे निकलेगा इसका आंसर। ये आपका बीस हो गया, ठीक, और ये आपका यहाँ पे कितना है, ये चार है, और ये यहां से बढ़ा दोगे तो ये तीन और हो जाएगा सात, और इसे बढ़ा दोगे तो ये कितना है, चार हो जाएगा। तो टोटल आपका जो ये परपेंडिकुलर है वो कितना हो जाएगा, चौबीस का हो जाएगा, क्योंकि ये नब्बे डिग्री होगा। आप राइट एंगल ट्रायंगल बना लोगे, और ये जो बेस है आपका वो कितना कर लोगे, ये सात हो जाएगा, चार प्लस तीन सात, ठीक। तो ये कितना होगा, चौबीस का स्क्वायर प्लस सेवन का स्क्वायर, तो कितना हो जाएगा भाई, ये चौबीस सात आपका ट्रिपलेट होता है, तो आपका ये अगला जो आएगा वो कितना होगा, ये पच्चीस होगा, ठीक है। अब ये आगे बढ़ते हैं इसमें, क्योंकि ये सिंपल सा था, इसमें तो आपको पहले ही पता चल गया कि पच्चीस उत्तर पूर्व होगा, क्योंकि उत्तर पूर्व ही हमारा क्या आया था, DIRECTION आया था। अगले क्वेश्चन पे ये है क्वेश्चन नंबर सिक्स, ठीक है, इसे पढ़ो और आंसर कमेंट करो। राकेश अपने घर से चलना शुरू करता है और फिर बाजार तक पहुंचने के लिए दो बार बाएं मुड़ता है और फिर एक बार दाएं मुड़ता है, ठीक है। ये आपका क्या हो गया, वही दाएं और बाएं मुड़ने वाला। लास्ट में देख लो क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि जब वो अपने घर से चला था तो वो किस दिशा में था, यही पूछ रहा है। हाँ, राकेश किस दिशा की तरफ देख रहा था जब वो अपने घर से चला था, ठीक है। स्टार्टिंग DIRECTION आपसे पूछ रहा है, लास्ट DIRECTION आपको इस क्वेश्चन में दिया होगा। चलो देख लेते हैं, जिसका आंसर आ जाए कमेंट कर दो। राकेश अपने घर से चलना शुरू करता है और फिर बाजार तक पहुंचने के लिए बा दो बार बाएं मुड़ता है। कितनी बार? दो बार लेफ्ट टर्न लेता है, फिर एक बार दाएं मुड़ता है, वन टाइम राइट होता है। यदि राकेश के बाजार पहुंचने पर उसका मुंह उत्तर की ओर है, किधर है, लास्ट में वो अगर बाजार पहुंचना है तो उसका मुंह उत्तर की तरफ है, मतलब नॉर्थ की तरफ है। तो स्टार्टिंग आपसे पूछ रहा है, स्टार्टिंग में क्वेश्चन मार्क लगा दो, ऐसे जो बताया था मैंने क्वेश्चन करने के लिए। अब देखो दो लेफ्ट एक राइट, मतलब घटा दोगे तो कितना बचेगा इसमें से भाई, एक लेफ्ट बचेगा, क्योंकि लेफ्ट का वेटेज ज्यादा है, एक लेफ्ट बचेगा। तो मैंने क्या बताया था, जब आपको ऐसा हो स्टार्टिंग DIRECTION नहीं पता हो, आपका लास्ट का DIRECTION सिर्फ पता हो, तो क्या करना, जो भी आएगा उसको पलट लेना। एक लेफ्ट आया तो एक राइट कर लेना, एक राइट करना है तुम्हें तो नॉर्थ से एक राइट जाओगे तो हमारा DIRECTION नॉर्थ कहाँ होता है, ये बना लो DIRECTION, ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ये ईस्ट है और ये वेस्ट है। नॉर्थ ये DIRECTION है ऊपर की तरफ, वहां से अगर मुझे एक राइट लेना है, क्योंकि लेफ्ट आया था उसको मैंने कन्वर्ट कर लिया एक राइट में, तो यहां से एक राइट लेंगे तो कहां पहुंच जाएंगे, ईस्ट की तरफ पहुंच जाएंगे, मतलब पूरब दिशा में पहुंच जाएंगे। ऑप्शन हमारा सी क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर तो सभी का आ जाना चाहिए था। चलो अगले क्वेश्चन पे बढ़ जाते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन, जूम करते हैं, पढ़ो उसे और इसका आंसर कमेंट कर लो।
क्या बोल रहा है क्वेश्चन में, क्वेश्चन सेवन बोल रहा है आपसे, आनंद के घर से शुरू होकर स्कूल बस दाईं ओर मुड़ती है, ये भी सेम कॉन्सेप्ट पे है, और तीन किलोमीटर की दूरी तय करती है, फिर बाईं ओर मुड़ती है और दो किलोमीटर की दूरी तय करती है। अंत में यह फिर से एक दायां मोड़ लेती है और स्कूल तक पहुंचने पर बस का मुख दक्षिण पूर्व, क्योंकि ये लास्ट है ना, स्कूल पहुंच गया मतलब घर से स्कूल बस पहुंच गई, तो स्कूल जब पहुंची बस तो उसका मुख किधर है, दक्षिण पूर्व की ओर होता है। आनंद के घर से निकलते समय बस का मुख किस दिशा में था, मतलब जिस समय बस जो है आनंद को लेने उसके घर पे पास पहुंची थी उस समय उसका मुख पूछ रहा है आपसे। लास्ट में तो बता ही दिया कि जब स्कूल पे आई बस तो उसका मुख किधर था, दक्षिण पूर्व था। तो आपसे बस वही काम करना भाई, स्टार्टिंग DIRECTION हमें पता नहीं है, लास्ट का DIRECTION पता है, तो हम क्या करते हैं, पहले लगा लो क्वेश्चन मार्क, ठीक है, क्वेश्चन मार्क लगा लिया क्योंकि स्टार्टिंग DIRECTION हमें पता नहीं। अब लेफ्ट और राइट टर्न गिन लो, DIRECTION से हमें मतलब नहीं है। देख लो भाई, बस एक बार कहाँ ये दाईं तरफ मुड़ी, मतलब एक राइट टर्न ये हो गया, फिर तीन किलोमीटर दूरी तय करती, फिर बाईं तरफ मुड़ती, मतलब एक बार बाईं तरफ मुड़ी, ये लो एक लेफ्ट ये हो गया, दो किलोमीटर तय करती, अंत में फिर से एक बार दाएं मोड़ लेती है, फिर एक राइट टर्न हो गया, अंत में फिर दाएं तरफ मुड़ती है और पहुंचने पर कौन सा हो जाता है, दक्षिण पूर्व हो जाता है, मतलब साउथ ईस्ट आपका ये DIRECTION दिखा रहा है। तो भैया मैंने क्या बताया था, राइट लेफ्ट क्या हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे, ये कैंसिल हो गया, बचा क्या आपसे पास, राइट बचा है। अब जो बचता है उसका क्या कर लेते हैं, अपोजिट कर लेते हैं, राइट है तो इसका क्या कर लेंगे भाई, लेफ्ट कर लेंगे, ठीक है। इसका मतलब हम क्या करें, साउथ ईस्ट से एक लेफ्ट ले लें तो हमारा नॉर्थ ये होता है, साउथ ये होता है, ईस्ट ये होता है, ये वेस्ट होता है। अगर यहाँ साउथ ईस्ट है तो यहां से क्या लेना भाई, एक टर्न लेना है, कितना, लेफ्ट टर्न लेना। हर एक लेफ्ट टर्न चाहे राइट टर्न आपका कितने एंगल पे होता है, नाइंटी डिग्री पे होता है। ये लेफ्ट है तो नाइंटी डिग्री एंटी क्लॉकवाइज घूमना पड़ेगा, तो नाइंटी डिग्री एंटी क्लॉकवाइज घूमोगे तो कहां आओगे, देखो ये एंटी क्लॉक है, ये क्लॉक है, ये DIRECTION क्या होती है आपकी क्लॉकवाइज, और ऐसे घूमोगे तो एंटी क्लॉकवाइज। तो यहां से साउथ ईस्ट से एंटी क्लॉकवाइज नाइंटी डिग्री चलोगे तो कहां पहुंच जाओगे, नॉर्थ ईस्ट में पहुंच जाओगे। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, नॉर्थ ईस्ट। तो कहोगे नॉर्थ ईस्ट दिया नहीं, पूर्व उत्तर दिया है, यही है, चाहे उत्तर पूर्व चाहे पूर्व उत्तर, आंसर ऑप्शन सी होगा। ठीक, ये आसान सा क्वेश्चन था, इसमें बहुत बड़ा तोप नहीं था, सिर्फ इसमें बस का लिया था कि बस यहां से चलती है और यहां लास्ट में स्कूल के पास आ जाती है, तो इस स्कूल में उसका जो है DIRECTION दे दिया और स्टार्टिंग आपसे पूछ लिया है। अगला क्वेश्चन सेम कॉन्सेप्ट पे है, इसका तो आंसर कमेंट कर दो सभी लोग सही सही एकदम।
ठीक है, आदमी बदल गया है, बा, बाकी स्कूल बस ही है। तो तुम लोग का भी जो स्कूल बस आता होगा उसी पे समझ लो, सोच लो कि बस आई और किस तरफ तुम्हारा घर था और उस, उसी पे ये क्वेश्चन लगा दो। क्या बोल रहा है क्वेश्चन? क्वेश्चन नंबर एट बोल रहा है आपसे कि स्वाति की स्कूल बस उसके घर से शुरू होती है और अस्पताल पहुंचने के लिए एक बाईं ओर मुड़ती है, फिर वो दाएं मुड़ती है और फिर पांच किलोमीटर चलती है। ठीक है, अंत में उसे स्कूल तक पहुंचने के लिए बाईं ओर मुड़ना पड़ता है। स्कूल पहुंचने पर बस का मुख दक्षिण पश्चिम की ओर होता है। तो हमें क्वेश्चन में कुछ नहीं करना है, हमें सिर्फ लास्ट DIRECTION देख लो क्या पूछा है, किधर गई है। शुरुआत में ही देख लो कि ये किस टाइप का क्वेश्चन है। शुरुआत में कहीं आपसे DIRECTION का बात नहीं किया, इसका मतलब स्टार्टिंग DIRECTION में से लास्ट DIRECTION आपसे पूछ रहा है। तो स्टार्टिंग DIRECTION में से तो हमें क्या करना है, सिर्फ लेफ्ट और राइट टर्न को ढूंढ ढूंढ लेना है उसको। तो कहाँ कहाँ जहाँ दाएं बाएं मुड़ा भाई उसे ढूंढ लो। ये लो, एक बायां यहाँ हो गया, एक दाएं यहाँ हो गया। अंत में फिर स्कूल पहुंचने के लिए एक बार बाएं मुड़ती लो, एक बायां यहाँ हो गया। उसके बाद से सीधे DIRECTION है। इसी तीन का हमें जरूरत है क्वेश्चन सॉल्व करने, इतना बड़ा स्टेटमेंट से कोई मतलब नहीं है। क्वेश्चन मार्क लगा लिए, पहले स्टार्टिंग DIRECTION हमें पता नहीं है, लेफ्ट टर्न होता है, फिर राइट टर्न होता है, फिर लेफ्ट टर्न होता है, और लास्ट में DIRECTION क्या है आपका, साउथ वेस्ट दिया हुआ है। तो लेफ्ट राइट एक कैंसिल हो गया, बचा लेफ्ट आपके पास। तो जब भी इस केस में टाइप टू में ऐसा होता है, जब आपका लास्ट DIRECTION दिया हो, स्टार्टिंग निकालना हो, तो जो बचता है उसे उल्टा कर देते हैं। तो लेफ्ट को उल्टा क्या कर देंगे, राइट कर देंगे। ठीक है, तो जहां हम कहें साउथ वेस्ट में है, साउथ वेस्ट से क्या लेना है, एक राइट टर्न लेना है। तो ये हो गया क्या आपका, ये नॉर्थ होता है, ये आपका ईस्ट होता है, ये साउथ होता है, ये वेस्ट होता है। ये DIRECTION आपकी हो गई साउथ वेस्ट, यहाँ होता है नॉर्थ वेस्ट, और यहाँ आपका क्या होता है नॉर्थ ईस्ट, और ये साउथ ईस्ट। इनके इनके बीच में पैंतालीस डिग्री है, पैंतालीस, तो मतलब दोनों जो सब DIRECTION है कितने में नब्बे डिग्री के एंगल पे होते हैं। अब ये साउथ वेस्ट में है तो हमें साउथ वेस्ट से एक राइट टर्न लेना, मतलब राइट टर्न मतलब क्लॉकवाइज DIRECTION में आपको घूमना है, इस वाले DIRECTION में। साउथ वेस्ट से क्लॉकवाइज DIRECTION में नब्बे डिग्री घूमेंगे तो कहां पहुंच जाएंगे, नॉर्थ वेस्ट में पहुंच जाएंगे। तो नॉर्थ वेस्ट मतलब आपका क्या हो जाएगा, उत्तर पश्चिम आपका हो जाएगा आंसर ऑप्शन बी। तो जिसका जिसका बी आया हो वेरी गुड। चलो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नौ। चलो भाई क्वेश्चन नंबर नौ का आंसर बता दो सभी लोग कमेंट करके, आसान सा क्वेश्चन है ये भी। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, मयंक का घर दक्षिण की ओर है, वो अपने घर से पिछले गेट से निकलता है। आगे गेट से क्यों नहीं निकलता भाई, आगे गेट से उसके पप्पा होंगे इसलिए नहीं निकलता है। चलो, अपने घर से पिछले गेट से निकलता है और अठारह मीटर चलता है, फिर वो दाईं ओर मुड़ता है और अट्ठाईस मीटर चलता है, फिर वो दाएं ओर मुड़ता है और पैंतीस मीटर चलता है।
फिर वो बाएं ओर मुड़ता है और बारह मीटर चलता है, फिर वो बाएं मुड़ता है सत्रह मीटर चलता है। वो मूल स्थिति से किस दिशा में और कितने मीटर की दूरी में है, तो दिशा और दूरी आपको दोनों बताना है। तो जब तक आप डायग्राम नहीं बनाओगे तब तक आपको पता नहीं चल पाएगा। तो इसके लिए क्या होगा, तो क्वेश्चन पढ़ते रहो, डायग्राम बना के तुरंत कमेंट कर दो आंसर कि मेरा आ गया पहले। चलो देख लेते हैं इसका आंसर क्या होगा। मयंक घर से दक्षिण की ओर चलता है भाई, चलो वह अपने घर से पिछले गेट से निकलता है और अट्ठारह मीटर चलता है, मतलब दक्षिण की ओर कितना, अट्ठारह मीटर चला। लिख लो यहाँ दक्षिण की तरफ, ये बना लेना भाई। नौ क्या होगा कि सर क्यों हमेशा नीचे ही बनाए, क्योंकि साउथ DIRECTION आपका कहाँ होता है, नीचे की तरफ है। देखो यहाँ ये ईस्ट है, इस साइड जाएंगे तो यहाँ वेस्ट है, ठीक। तो ये साउथ की तरफ मैंने बना लिया, अट्ठारह मीटर चला। फिर वो दाईं तरफ मुड़ता है, दाएं तरफ मुड़ता है मतलब क्लॉकवाइज DIRECTION में मुड़ेगा, तो ऐसे मुड़ेगा क्लॉकवाइज, ऐसे क्लॉकवाइज टर्न ये, ये होता है। तो यहां से ये मुड़ेगा, कितना चल चलता है भाई, दाएं तरफ मुड़ता है और अट्ठाईस मीटर चलता है, ये हो गया अट्ठाईस मीटर। फिर वो दाएं मुड़ता है और पैंतीस मीटर चलता है, फिर यहां से दाएं मुड़ता है पैंतीस मीटर चलता है, पैंतीस मतलब अट्ठारह से भी ज्यादा चलेगा यहां से, ये डिस्टेंस बड़ी बनाना, पता चले छोटा बना दोगे तो कंफ्यूज हो जाओगे। ये हो गया पैंतीस मीटर पूरा। उसके बाद फिर बाएं मुड़ता है बारह मीटर चलता है। अब यहां से बाएं मुड़ना है तो बाएं मुड़ना मतलब क्या होगा आपका, देखो ये तो यहां से दाएं मुड़ेगा तो ये क्लॉकवाइज होगा, और बाएं मुड़ेगा तो एंटी क्लॉकवाइज ऐसे होगा, तो ऐसे ही मुड़ेगा कितना, बारह, बारह मीटर चला, कितना बाएं मुड़ा, वो बाएं मुड़ता है और सत्रह मीटर चलता है, फिर बाएं मुड़ता है, यहां पहुंचा फिर से बाएं मुड़ा तो फिर से यही एंटी क्लॉकवाइज DIRECTION तो यही है, तो कितना चला है, सत्रह चला है। देखो ये पॉइंट अट्ठारह है और फिर से यहां से सत्रह आएगा, इसका मतलब कि ये अट्ठारह और सत्रह पैंतीस हो जाएगा, पूरा डिस्टेंस कवर हो जाएगा। तो ये आएगा कहां तक, एकदम यहां तक, देख लेना इसका जो ये है सेम एकदम इसी पे आके ये मिलेगा, तभी तो ये अट्ठारह हो जाएगा इतना, और ये बचा है सत्रह, तो ये भी सत्रह, तभी तो अट्ठारह सत्रह पैंतीस हो जाएगा। ठीक, ये बारह हो गया, ये सत्रह आपका बाएं की तरफ आ गया। अब आपसे पूछ रहा है ये इसका एंड हो गया, डेस्टिनेशन हो गया, और ये यहां से चलना शुरू किया था, ये इसका घर था, ठीक, होम था, एच लिख दे रहे हैं। अब आपसे पूछा है वह मूल स्थिति से किस दिशा में और कितने मीटर की दूरी पर है, मतलब इसके होम से कितनी दूरी और किस दिशा में है। तो भाई यहां से जब दिशा बताना हो तो DIRECTION यहीं बना लिया करो। ये होता है नॉर्थ, ये होता है साउथ, ये होता है ईस्ट, और इस साइड में है तो ये क्या होता है आपका वेस्ट होता है। तो साफ साफ दिख रहा है उसी लाइन पे है, तो वे, वेस्ट में है ये तो पता चल गया, तो वेस्ट में है, पश्चिम में, तो ऑप्शन भी आपका एक दिख रहा है, आराम से बचा सकते हो, क्योंकि देखो DIRECTION आपका पता चल गया, ऑप्शन ऐसा सेट है कि आपको DIRECTION से ही आंसर निकल जाएगा। इसमें तो वेस्ट है नहीं, इसमें है नहीं, इसमें है नहीं, बचा क्या आपका ऑप्शन सी। ठीक है, तो ऑप्शन सी इसका आंसर हो जाएगा। अब चालीस मीटर कैसे, देखो चालीस क्यों, अट्ठाईस ये, और ये कितनी दूरी है बारह, ये दूरी कितनी है भाई, तभी ना ये अट्ठाईस ये भी हो जाएगा, ये अट्ठाईस और ये बारह, तो अट्ठाईस और बारह कितना हो जाएगा, आठ दो दस, दो एक तीन एक चार, चालीस हो जाएगा। तो चालीस मीटर वेस्ट में इसका आंसर होगा, जिसका आया हो बहुत अच्छा, ऑप्शन सी जो होगा इसका करेक्ट आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन पढ़ो, आंसर कमेंट करो तुरंत। एक नर्स है, अपने ड्यूटी डॉक्टर की तलाश में अस्पताल में पूरब की ओर नब्बे मीटर चली जाती हैं, फिर वो बाएं मुड़ती है और बीस मीटर चलती हैं। इसके बाद वो बाएं मुड़ती हैं, तीस मीटर जाने के बाद आई सी यू पहुंचती हैं और देखती हैं कि भैया डॉक्टर साहब तो आई सी यू छोड़ के भाग गए हैं। ठीक है, उसके बाद वहां से सौ मीटर अपने उत्तर तरफ जाती हैं तो अपने डॉक्टर से मिलती हैं। तो प्रारंभिक बिंदु से अपने ड्यूटी डॉक्टर से मिलने के लिए वह कुल कितनी दूरी तय करती हैं? कुल कितनी दूरी आ गया भैया, कुल कितनी दूरी मतलब टोटल डिस्टेंस आपसे पूछा है, ना कि कोई शॉर्टेज डिस्टेंस आपसे पूछा है। तो जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आए तो क्या करना है, कोई डायग्राम फायग्राम नहीं बनाना है, कुल डिस्टेंस आपसे पूछा है, जहां कोई डायग्राम नहीं बनाना है, जो जो डिस्टेंस है सब प्लस कर डालो। ये नब्बे है, ये बीस है, ये तीस है, तो तीस बीस पचास और नब्बे एक सौ चालीस, और ये कितना है सौ, तो कितना हो जाएगा दो सौ चालीस। तो आंसर क्या हो जाएगा भैया दो सौ चालीस, ऑप्शन बी सही। तब इसमें टाइम थोड़ी लेना चाहिए। चलो जिसका बी आ गया सही आंसर। अगला क्वेश्चन ग्यारह नंबर देख लो। अब उस क्वेश्चन में सोचो कि हाँ डायग्राम बनाए, नर्स को हॉस्पिटल ले जाए, उनके डॉक्टर साहब से मिलाएं, तब तो उतने देर में तुम्हारा तुमसे तेज लड़का जो होगा वो कर लेगा आंसर। अभिजीत अपने घर से निकलता है और उत्तर पश्चिम दिशा में तीस मीटर चलता है। आंसर आ जाए कमेंट कर दो तुरंत जिसका। फिर वो दक्षिण पश्चिम दिशा में तीस मीटर चलता है, फिर वो दक्षिण पूरब दिशा में तीस मीटर चलता है, फिर वो उत्तर पूरब दिशा में तीस मीटर चलता है। वो अपने घर से कितनी दूरी पर है? कुछ लोग तेज हो गए तो जान जाओगे कि ये सेम सेम डिस्टेंस है और वो किस पे घूम रहा है, जितने सब DIRECTION है उसी में घूम रहा है, ऐसे ऐसे, तो डायरेक्ट जान जाओगे कि भाई यहां से चलना स्टार्ट किया, ऐसे ऐसे गया, तो भाई आंसर क्या आएगा, जीरो आएगा। ठीक है, तो वह कैसे आएगा बता देते हैं, तुम लोग नहीं समझे होगे। चलो ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ये ईस्ट है, और ये आपका क्या है भाई वेस्ट है।
कहां बोला है, अभिजीत अपने घर से निकलता है उत्तर पश्चिम दिशा में तीस मीटर चलता है। उत्तर पश्चिम कौन सा होगा, नॉर्थ वेस्ट ये होगा। यहां से कितना चला भैया, ये तीस मीटर चला, मान के चलो यहां इनका घर था। उसके बाद वो दक्षिण पश्चिम दिशा में तीस मीटर चलता है। दक्षिण पश्चिम दिशा मतलब यहां से अब वो यहां पहुंच गया है, यहां से कितना कहां चलेगा, दक्षिण पश्चिम में चलेगा। तो डायरेक्शन अब यहां बनाओगे, यहां बनाओगे तो ये होगा नॉर्थ, ये होगा साउथ, ये होगा ईस्ट और ये होगा वेस्ट। यहां से क्या आपका दक्षिण पश्चिम, तो दक्षिण पश्चिम कहां पड़ेगा, ये साउथ वाला है, ये वेस्ट वाला है, तो ये और तीस ही चला है तो ये यहां पे आएगा। अब यहां पहुंच गया तो अब डायरेक्शन क्या बनाओ, डायरेक्शन यहां बना लो, ये नॉर्थ हो गया, ये साउथ हो गया, आपका ये ईस्ट हो गया इस टाइप, और इधर वेस्ट हो गया। अब भाई वो कितना चला, फिर वो दक्षिण पूरब दिशा में तीस मीटर चला, फिर उतना ही डिस्टेंस किधर चला है, दक्षिण पूरब में, तो साउथ और ईस्ट के बीच में चलेगा तीस मीटर, तो सेम यहां जैसे जितना था ना उतना पे ये भी आएगा, ठीक। तो तीस मीटर ये हो गया, यहां पहुंच गया। अब यहां पहुंच गया तो क्या करो, अब यहां पे भी क्या बना लो, डायरेक्शन बना लो। लो हम बना दिए, ये आपका नॉर्थ होगा, ये साउथ होगा, ये वेस्ट होगा, ये ईस्ट होगा। अब क्या कह रहा है, उत्तर पूरब दिशा में तीस मीटर चला, तो अब यहां से उत्तर पूरब देख लो, ये नॉर्थ है आपका और ये ईस्ट है, तो इसके बीच वाला ही तो नॉर्थ ईस्ट होगा, उत्तर पूरब होगा। कितना चलेगा, तीस मीटर ये भी चल रहा है, तो इसका मतलब ये भी जितना ये ये डिस्टेंस है उतना ये भी जाएगा, तो तीस मीटर ये भी हो गया। तो जहां से शुरू किया था भैया वहीं पहुंच गया वो, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, उस अपने घर से कितनी दूरी पर है, तो भैया अपने घर ही पहुंच गया, तो आंसर क्या हो जाएगा, जीरो मीटर हो जाएगा आंसर, ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा सही। चलो अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। ये देखो एक धमाकेदार क्वेश्चन है, लगाओ इसका आंसर बताओ। धमाकेदार मतलब ये नहीं है कि इसमें टफ है कुछ, आसान है। डिस्टेंस डायरेक्शन मतलब टफ तो कुछ होता है नहीं, रीजनिंग मतलब टफ ही नहीं होता है, रीजनिंग मतलब तुम हंड्रेड परसेंट स्कोर करो, ठीक है। चलो आंसर क्या बोल होगा इसका, सभी लोग कमेंट कर दो। क्वेश्चन बोल रहा है A E I O U H F और डब्ल्यू एक दूसरे के समान दूरी पर समान क्रम में दक्षिणावर्त दिशा में एक गोल मेज चारों ओर बैठे हैं। कितने लोग हैं भैया, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ हैं। तुरंत तुम जान जाओगे आठ होते हैं, आठ डायरेक्शन भी होता है, तो मेज है उस पर आठ डायरेक्शन बना लो और वहीं से कहीं क्लू दिया होगा कि कोई किसी डायरेक्शन को फेस कर रहा है, बस वैसे बैठा दो। तो देखो चारों ओर बैठे हैं, ओ एफ अपने स्थानों को आपस में बदलते हैं, यहां से कोई क्लू नहीं मिला। यदि एच का मुख उत्तर की ओर है तो ओ का मुख किस दिशा में होगा, यहां से तुरंत दिमाग पे क्लिक कर जाएगा, भैया यहां तो दे दिया कि एच किधर है, उत्तर की तरफ है, तो ये ऐसे एकदम सीरियल वाइज बैठे हैं, पहले ए बैठेगा, फिर ई, फिर आई, फिर ओ, फिर यू, फिर एच। तो कहां एच आएगा कि जिसका उसका मुख जो होगा उत्तर की तरफ होगा, मतलब वो खुद बैठना होगा किधर, साउथ की तरफ। जैसे मान लो ये है, अगर यहां कोई बैठा है इंसान तो इसका मुख किधर होगा, उत्तर की तरफ होगा। तो सर्कुलर है भाई, सर्कुलर टेबल है। चलो ले लेते हैं एक सर्किल वाला टेबल, इसी पे हम डायरेक्शन पूरा प्लॉट कर देते हैं। लो ये बना दिए, ये नॉर्थ हो गया, ये साउथ हो गया, ये आपका क्या होगा, ईस्ट होगा, ये वेस्ट होगा, ये नॉर्थ ईस्ट होगा, और ये आपका साउथ ईस्ट होगा, और ये क्या होगा, साउथ वेस्ट होगा, और ये आपका क्या होगा भैया, नॉर्थ वेस्ट होगा। अब जैसे जैसे बोला है भैया वैसे वैसे हमें बनाना पड़ेगा इसे, ठीक है। इसे रफ कर देते हैं। अब इसमें बोल रहा है एच का मुख उत्तर की ओर है, तो एच कहां होगा कि उत्तर की तरफ इसका मुख होगा। देखो उत्तर की तरफ इसे मुख करना है, इसका मतलब एच को हमें यहां बैठाना पड़ेगा। भाई यहां होगा तो इधर की तरफ फेस करेगा, यहां बैठेगा तो वेस्ट की तरफ उसका मुख हो जाएगा, यहां बैठेगा एच तो इधर की तरफ उसका मुख हो जाएगा। तो एक साउथ में ही बैठेगा तभी उसका जो मुख होगा वो किधर होगा, नॉर्थ की तरफ होगा। तो एच की तो पोजीशन फिक्स हो गई। तो जब फिक्स हो गई एच की तो हमें पता है कि अब क्या करें हम, एच से हम देख लें, यहाँ एच है, यहाँ फिक्स हो गई तो यहां से बढ़ जाते हैं भाई। पहले एच के बाद ये क्या होगा, ये यू होगा, ठीक है, यहां क्या होगा, यू होगा। उसके बाद कौन है, ओ होगा, क्योंकि सब सीरियल वाइज बैठे हैं। उसके बाद आई होगा, ठीक है, उसके बाद ई होगा, ये नॉर्थ में कौन होगा, ई होगा, उसके बाद ए होगा, मतलब यहां पे जो होगा वो ए होगा नॉर्थ वेस्ट वाले में। तो ऐसे बैठ गए भैया, ए ई आई, देखो सर्किल में कर दे रहे हैं जो जो बैठा है, ये ओ हो गया, यहाँ यू हो गया, यहाँ एच हो गया। उसके बाद भैया एच के बाद कौन है, एच के बाद है एफ और डब्ल्यू, दो बच रहे हैं, तो एफ यहां हो जाए और डब्ल्यू कहां हो जाए भैया, डब्ल्यू डब्ल्यू के पास हो जाए, ठीक। ये आपका बैठ गए लोग। जब बैठ गए तो आपसे क्वेश्चन में पूछा है कुछ कि ओ और एफ अपने स्थान को आपस में बदल लेते हैं, चलो भैया बदल दो। ये जो एफ है और ओ है, कहते हैं नहीं भैया हमें ठीक नहीं लग रहा है, हम यहाँ नहीं बैठेंगे, अब तुम यहाँ बैठो हम यहाँ बैठेंगे, ठीक। तो यहाँ क्या करते हैं, ये आपके यहाँ ओ आ जाते हैं और एफ भाई साहब यहाँ से उठ के भाग जाते हैं और कहते हैं भैया हम यहाँ यू के साथ बैठेंगे, ठीक है। तो यहाँ एफ बैठ जाते हैं, यहाँ ओ बैठ जाते हैं। अब पूछ रहा है आपसे कि ओ का मुख किस दिशा में है, तो भैया ओ किधर बैठे हैं, साउथ वेस्ट में है। मुख किधर किए हैं, मुख तो इनका इस डायरेक्शन में है, ये कौन सा डायरेक्शन है, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन है। तो नॉर्थ ईस्ट मतलब आपका क्या हो जाएगा, उत्तर पूर्व में, ऑप्शन ए क्या हो जाएगा इसका सही हो जाएगा, ठीक। तो ओ का डायरेक्शन क्या है, उत्तर पूर्व में है।
चलो ये था क्वेश्चन में, कोई बहुत बड़ा तोप नहीं था। चलो अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह, रोहन का मुख पश्चिम की ओर है और पैंतालीस डिग्री दक्षिणावर्त घूमता है, फिर वो एक सौ अस्सी डिग्री दक्षिणावर्त घूमता है, फिर दो सौ पच्चीस डिग्री वामावर्त घूमता है। अब उसका मुख किस दिशा में है? फिर वो आ गया रोटेशन वाला, एंगल पे डिपेंड है, चाहे वो लेफ्ट टर्न हो चाहे राइट टर्न, जैसे करते थे वैसे हमें इस पे करना है। तो मैंने आपको बता दिया, आंसर आ जाना चाहिए सबका हंड्रेड परसेंट एकदम करेक्ट। चलो रोहन का मुख किधर है? पश्चिम दिशा में है, ठीक है, पश्चिम दिशा में। तो इस वाले क्वेश्चन को मैंने कैसे बताया था भैया, डायरेक्शन तो प्लॉट कर लो, नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट, ठीक। और सिंपल देख लो कौन कहाँ है, कितने क्लॉकवाइज घुमा है, कितना एंटी क्लॉकवाइज घुमा है। पैंतालीस डिग्री क्या है भाई, ये क्लॉकवाइज है, क्लॉकवाइज लिख लो यहाँ पैंतालीस डिग्री, और ये एक सौ अस्सी डिग्री भी क्या है, ये भी क्लॉकवाइज है। उसके बाद क्या है, दो सौ पच्चीस डिग्री वामावर्त है, मतलब एंटी क्लॉकवाइज है, मतलब ये भाई साहब कह रहे हैं हम उल्टा घूमेंगे, तुम चाहे कितना सीधा घूम लो, दो सौ पच्चीस, ठीक है। अब एक सौ अस्सी और पैंतालीस जोड़ लोगे तो कितना पहुंच जाओगे, एक सौ अस्सी और पैंतालीस जोड़ के बताओ भैया, पांच छह आठ चार बारह एक एक दो, दो सौ पच्चीस डिग्री यहां घूम गए, तो दो सौ पच्चीस ये हो गया और दो सौ पच्चीस ये हो गया, मतलब टोटल क्लॉकवाइज देखें तो वो भी कितना हो गया दो सौ पच्चीस, काहे कि हमारे पास क्लॉकवाइज के दो हैं, और एंटी क्लॉकवाइज देखें वामावर्त देखें तो वो भी दो सौ पच्चीस, तो ये दोनों क्या हो जाएंगे, घटा दोगे तो जीरो आ जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे। इसका मतलब कि जिधर थे भाई साहब वो उधर ही रह जाएंगे, कहीं और नहीं जाएंगे, ठीक। तो इसका मतलब किस डायरेक्शन में थे वो, पश्चिम में थे, तो इनका आंसर क्या हो जाएगा, पश्चिम में ही रहेंगे, क्योंकि कोई आपका डिग्री आया ही नहीं, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, ए सही हो जाएगा। जिसका जिसका ए आया वेरी गुड। चलो आगे बढ़ जाओ जल्दी जल्दी भाई, टाइम नहीं है। चौदह नंबर क्वेश्चन बोल क्या रहा है आपसे, आंसर कमेंट करो, पढ़ लो फटाक दे। करण दक्षिण की ओर चलना शुरू करता है, पंद्रह मीटर चलने के बाद वह उत्तर की ओर मुड़ता है, बीस मीटर चलने के बाद वह पूरब की ओर मुड़ता है और दस मीटर चलता है, फिर दक्षिण की ओर मुड़ता है और पांच मीटर चलता है। वो अपनी मूल स्थिति से कितनी दूर और किस दिशा में है? ठीक है, चलो देख लेते हैं। मैं ये देख रहा था कहीं क्वेश्चन तो कोई छूट नहीं गया। चलो इसमें जो जो बोला भाई आंसर जिसका आ जाए कमेंट कर दो, आंसर तुरंत आ जाना चाहिए। आसान सा क्वेश्चन है, बहुत कुछ इस क्वेश्चन में रखा नहीं है ऐसा कुछ। क्या बोला, करण दक्षिण की ओर चलना शुरू करता है, दक्षिण की तरफ भाई पीछे की तरफ घूम जाए ऐसे, ये तो आपका डायरेक्शन नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट, ये तो हमेशा प्लॉट करके रखना। ये आपका साउथ में जा रहा है, कितना चल रहा है, पंद्रह मीटर चल रहा है। उसके बाद उत्तर की तरफ मुड़ता है और बीस मीटर चलने के बाद वो पूरब की ओर मुड़ता है, मतलब साउथ की तरफ पंद्रह गया, उसके बाद बोला बीस मीटर किधर गया, उत्तर की तरफ चला, लिखा ना उत्तर की ओर मुड़ता है और बीस मीटर चलने के बाद वो पूरब मुड़ता है, तो बीस मीटर चलेगा। अब यहां आ गया था, अब पंद्रह तो यही हो गया, जो आया था जितना उसी को कवर कर ले, और पांच और चला जाएगा उत्तर में, ठीक है। ये स्टार्टिंग पॉइंट है इसका, ये गोला कर लेना, पता चले भूल जाओगे, ठीक। उसके बाद बोल रहा है कि पूरब और मुड़ता है और दस मीटर चलता है। अब यहां से पूरब में मुड़ता है तो आपका ईस्ट डायरेक्शन इधर है, कितना चलता है भैया, दस मीटर चलता है। फिर वह दक्षिण ओर मुड़ता है, पांच मीटर चलता है, तो पांच मीटर चलता है भैया, ये पांच मीटर हो गया, ये क्योंकि सेम डिस्टेंस यहाँ है उतना ही डिस्टेंस यहाँ भी जाना, तो यहाँ एक तो गोला कह दो, ठीक, तो ये पांच मीटर हो गया। उसके बाद पूछ रहा है वो अपनी मूल स्थिति से कितनी दूर और दूरी पर है और किस दिशा में है। मूल स्थिति क्या थी, ये है इसका, यहां से पूछ रहा है वो किस दिशा में और कितनी दूरी पर है, ठीक है। तो दिशा ये कौन सी हो गई भाई साहब, ये दिशा तो हो गई ईस्ट, पूरब, और कितना डिस्टेंस है, डिस्टेंस जो यहां पे है दस मीटर, वही डिस्टेंस यहां पे भी होगा दस मीटर का, ठीक। तो दस मीटर के डिस्टेंस में किधर है, ईस्ट की तरफ है, तो कौन सा आंसर होगा, ये होगा ऑप्शन ए, दस मीटर पूरब में, ठीक, क्योंकि मूल स्थिति से पूछा वो अपनी मूल स्थिति से कितनी दूरी पर और किस दिशा में, मूल स्थिति से पूछा तो यहां से ईस्ट में दस मीटर की दूरी पर है। अगले क्वेश्चन पे बढ़ जाते हैं, लास्ट क्वेश्चन है, इसके बाद से आपका कल जो प्रीवियस आपका था उसका जैकपॉट का आंसर देखेंगे, और आज के लिए खासा जैकपॉट आपके लोगों के लिए तैयार किए हैं, ठीक है। इसका भी आंसर दे दो, कमेंट करो सभी लोग, क्वेश्चन समझ में आ गया हो, पढ़ लिए हो तो इसका आंसर कमेंट करो, फिर मैं बता रहा हूं इसे। क्वेश्चन बोल रहा है एक आदमी उत्तर की ओर देख रहा है, वो दक्षिणावर्त दिशा में पैंतालीस डिग्री घूमता है और फिर उसी दिशा में एक सौ अस्सी डिग्री घूमता है और फिर वामावर्त दिशा में दो सौ सत्तर डिग्री घूमता है। अब वो किस दिशा में है? मतलब स्टार्टिंग दिया, लास्ट डायरेक्शन पूछ रहा है। स्टार्टिंग डायरेक्शन आपका दिया है, पहले टाइप का क्वेश्चन है। स्टार्टिंग डायरेक्शन क्या है भैया, नॉर्थ है, लिख लेते हैं नॉर्थ है। क्लॉकवाइज कितना चला है वो लिख लेते हैं। क्लॉकवाइज कितना है, वो दक्षिणावर्त दिशा में पैंतालीस डिग्री घुमा है, लो भैया पैंतालीस डिग्री। उसके बाद उसी दिशा में, मतलब उसी दिशा मतलब क्या, फिर से दक्षिणावर्त, मतलब फिर से क्लॉकवाइज कितना घुमा है, एक सौ अस्सी डिग्री घुमा है। चलो फिर वामावर्त दिशा में दो सौ सत्तर डिग्री घूमता है। अब आ गया है एंटी क्लॉकवाइज, कितना घूमता है, दो सौ सत्तर। तो क्लॉकवाइज को पहले प्लस कर लो तो कितना हो जाएगा, ये पांच यहां हो गया और ये दो मतलब दो सौ पच्चीस हो जाएगा डिग्री क्लॉकवाइज, और ये कितना है दो सौ सत्तर डिग्री आपका एंटी क्लॉकवाइज कितना है दो सौ सत्तर डिग्री है। तो भारी कौन है भैया, दो सौ सत्तर वाला है, तो दो सौ सत्तर से दो सौ पच्चीस माइनस कर दोगे तो कितना आ जाएगा, एंटी क्लॉकवाइज का साइन आएगा, क्योंकि भैया ये भारी भरकम है, और कितना पैंतालीस डिग्री एंटी क्लॉकवाइज आएगा। तो शुरुआत की DIRECTION पता है और एंटी क्लॉकवाइज पैंतालीस तुम्हें घूमना है, तो कहाँ थे भैया, नॉर्थ में है, और ये आपका साउथ हो गया, ये ईस्ट हो गया और ये वेस्ट हो गया। ये आपका क्या होगा, नॉर्थ ईस्ट होगा, और ये क्या होगा, नॉर्थ वेस्ट होगा। तो भैया नॉर्थ में है, पैंतालीस डिग्री किधर घूमना है, एंटी क्लॉकवाइज घूमना है। तो यहां से नॉर्थ में अगर हम फेस करके खड़े हैं तो पैंतालीस डिग्री अगर एंटी क्लॉकवाइज घूमेंगे तो ये हमारा एंटी क्लॉकवाइज होगा पैंतालीस डिग्री। तो कहां पहुंच जाएंगे, नॉर्थ वेस्ट में पहुंच जाएंगे। तो नॉर्थ वेस्ट मतलब क्या हो जाएगा, उत्तर पश्चिम, ऑप्शन बी आपका क्या हो जाएगा करेक्ट, जिसका आया हो बहुत अच्छा। चलो भैया तो बढ़ जाते हैं आपके जो प्रीवियस सेशन था रीजनिंग का, उसके जैकपॉट क्वेश्चन का आंसर जिसने दिया बहुत अच्छा, कुछ बच्चों ने इसका आंसर दिया कुछ ने नहीं दिया, ठीक है। चलो देख लेते हैं क्या है इस क्वेश्चन में। बहुत कुछ नहीं है इस क्वेश्चन में, आसान सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन बोल रहा है पलक अविनाश से उत्तर की ओर चौबीस सेंटीमीटर की दूरी पर है। पलक जो है किससे, अविनाश से, ये हो गए अविनाश भाई साहब, उनसे पलक उत्तर की तरफ है चौबीस मीटर की दूरी पे, यहां लिख लो पी पलक। उसके बाद से बोला बबीता अविनाश से पूरब में, पूरब में आठ सेंटीमीटर की दूरी में, अविनाश से बबीता जो है आठ सेंटीमीटर की दूरी पर है। उसके बाद से बोला अंजलि बबीता के दक्षिण में छह सेंटीमीटर की दूरी पर है। अंजलि जो है दक्षिण में छह सेंटीमीटर पे है, यहां लिख दो अंजलि, पूरा लिख देना कंफ्यूज ना हो चला अंजलि और अभिषेक में, अविनाश में। उसके बाद से पूछ रहा है, क्या पूछा, पलक और अंजलि के बीच न्यूनतम दूरी ज्ञात कीजिए। पलक और अंजलि के बीच न्यूनतम दूरी क्या होगा भाई, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस पूछा है तो आपका यहां से और ये वाला डिस्टेंस पूछ रहा है, तो पाइथागोरस आपको लगाना था, पाइथागोरस चाचा लगा देते, आ जाता आंसर, इसमें कुछ नहीं करना था। ये चौबीस है, अब ये देखो इसे मिला लो, इसे मिला लो, ठीक, तो ये क्या हो जाएगा, ये छह है और ये चौबीस हो जाएगा, तो चौबीस छह आपका ये टोटल डिस्टेंस कितना हो जाएगा, ये तीस हो जाएगा परपेंडिकुलर डिस्टेंस। और बेस कितना हो जाएगा भाई, ये तो आठ हो जाएगा, क्योंकि ये आठ है तो ये भी आठ हो जाएगा। तो लगा दो, क्या होता है हाइपोटेनस का स्क्वायर, यही हमें पता करना है डिस्टेंस, तो इसे लिख लो पी और अंजलि वाला डिस्टेंस आपको पता करना है, तो अंडर रूट में क्या हो जाएगा, तीस का स्क्वायर प्लस ये आपका आठ का स्क्वायर, ठीक। उसके बाद क्या हो जाएगा इसका, तीस का स्क्वायर नौ सौ, आठ का स्क्वायर चौसठ, तो ये हो जाएगा अंडर रूट में नाइन सिक्सटी फोर। तो नाइन सिक्सटी फोर under root में होना चाहिए, देख लो सभी ऑप्शन में नाइन सिक्सटी फोर है। तो हम किससे कर सकते हैं, DIRECTION देख लें। DIRECTION हमें अगर पता चल जाए तो हमारा आंसर पता चल जाएगा सब में, जब नाइन सिक्सटी फोर ही है तो। बोल रहा ना किससे ज्ञात करें कि पलक अंजलि की किस दिशा में है, पलक जो है अंजलि से किस दिशा में है। तो अंजलि से पूछा है तो अंजलि पे हम DIRECTION बना लें। ये देखो ये DIRECTION बना लेते हैं, ऊपर नॉर्थ होगा, ये साउथ होगा, ये ईस्ट होगा, ये वेस्ट होगा। तो ये वाला कौन सा DIRECTION होगा, नॉर्थ वेस्ट होगा। तो मैं इसे डायरेक्ट जान जाएंगे ना, नॉर्थ वेस्ट मतलब उत्तर पश्चिम होगा। तो उत्तर पश्चिम वाला कौन सा ऑप्शन है, ये तो है नहीं, ये है नहीं, ये है नहीं, तो बचा क्या, यही तो ऑप्शन ए हो जाएगा। तो आपको डायरेक्ट DIRECTION निकालने की इसमें जरूरत ही नहीं थी, सिर्फ आप DIRECTION भी निकाल लेते तो आंसर पता चल जाता, क्योंकि सब में ninety six nine six four nine six four common है, ठीक। तो आज के क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। आज का आपका जैकपॉट क्वेश्चन एकदम हलवा सा क्वेश्चन है, तुरंत कमेंट करना भाई वीडियो के लास्ट में तुरंत। बोला एक विद्युत ट्रेन उत्तर से दक्षिण की ओर जा रही है तो इंजन का धुआं किस दिशा में जाएगा, आंसर कमेंट करो। तो ये आपका जैकपॉट क्वेश्चन है, सभी लोग इसका आंसर कमेंट कर देना। तो ये आपका हो गया आज का जो सेशन था प्रैक्टिस सेशन DIRECTION DIRECTION पे। अगला आपका जो सेशन होगा वो भी इसी पे DIRECTION DIRECTION के प्रैक्टिस पे ही होगा। चलिए तब हम अगले सेशन में मिलते हैं, तब तक लोग सभी लोग ये वीडियो को शेयर कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। धन्यवाद।